सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए।
वीडियो शुरू करने से पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, हो सकता है आपको मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन नहीं मिले क्योंकि मैं उस टाइम पर इन वीडियो को लॉन्च नहीं कर रहा हूं। तो आप क्या कर सकते हैं, अपने यूट्यूब पेज पर जाइए और वहां पर जाके loveneesh sirkiclass को सर्च कीजिए। चैनल पर जाइए और चैनल पर जाके वीडियो वाले टैब को टच कीजिए, वहां आपको सारी वीडियोस मिल जाएंगी। आप खुद भी वीडियोस देखिए और उसको आगे भी शेयर कीजिए ताकि आपको भी फ़ायदा हो और, और दूसरों को भी फ़ायदा हो। Hello and welcome to loveneesh sirkiclass. This is Directorate of Education GNCT of Delhi's worksheet, worksheet number 36, and it is only for class 6th students. It has taken from the subject science and we will learn, understand and revise chapter light, shadow and reflection in this worksheet. So students, आज की इस worksheet में हम ये जो light, shadow and reflection chapter है इसकी रिवीजन करेंगे, क्योंकि हमने इसको एक बार तो समझ ही लिया था, अब एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इसको एक बार रिवाइज करेंगे। So without wasting our time, let's start and understand with me. First topic is luminous bodies, यानी कि दीप्त पिंड। The objects which give out their own light, for example sun, candle and torch, यानी वो ऑब्जेक्ट जो कि अपने अंदर से लाइट को, जिसके अंदर अपनी खुद की लाइट होती है और वो उस लाइट को एमिट करते हैं, बाहर निकालते हैं, तो ऐसे ऑब्जेक्ट को हम ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट या ल्यूमिनस बॉडीज कहते हैं, जैसे कि सन, कैंडल एंड टॉर्च, क्योंकि इनके अंदर से लाइट जनरेट होती है। फिर इसी के ऊपर बेस क्वेश्चन है, differentiate the following objects into luminous and non luminous object. यहाँ पर डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स दे रखे हैं जिसको आपको ल्यूमिनस और नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट में डिफरेंशिएट करना है। सो, कौन कौन से ऑब्जेक्ट्स हैं, let's see. Sun, pen, chair, candle, book and bulb. अब इनको ल्यूमिनस में हमें पहले कैटेगराइज करना है और जो बच जाएंगे उनको नॉन ल्यूमिनस में। सो लेट्स सी। सो देखिए ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट कौन से होंगे, सन, कैंडल एंड बल्ब। तो ये तीनों ही हैं जिनके अंदर से लाइट प्रोड्यूस होती है, जनरेट होती है। और नॉन ल्यूमिनस कौन से हुए, और पेन, चेयर एंड बुक, यानी इनके अंदर से कोई लाइट जनरेट नहीं होती है, तो इसका मतलब ये नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट होंगे। So next, next topic is Transparent objects. What are the transparent objects? Substance which allow light to pass through them like water, glass etcetera. यानी वो सब्सटेंसेस, वो चीज़ें जो अपने अंदर से लाइट को पास थ्रू होने के लिए अलाउ करती हैं, उनके अंदर से लाइट पास थ्रू हो जाती है, जैसे कि वाटर और ग्लास। हम इनके, अ, उस पार देख सकते हैं, इसलिए हम इनको ट्रांसपेरेंट कहते हैं। फिर सेकंड इज ट्रांसल्यूसेंट। यहाँ पर एल मिसिंग है तो इसलिए मैंने यहाँ पर एल लिख दिया है। Translucent objects, substances which allow some light to pass through like butter paper. देखिए वो सारी चीजें जिसके अं-, जो अपने अंदर से केवल कुछ ही लाइट को पास थ्रू होने देती हैं, जैसे कि बटर पेपर। बटर के ऊपर एक पेपर लगा होता है, उसके आप पार देख तो सकते हैं लेकिन आपको पता नहीं चलता कि उसके पार है क्या, उसके दूसरी तरफ क्या है, इसलिए हम उनको क्या कहते हैं, ट्रांसल्यूसेंट। यानी हमें बस हम अंदाजा लगा सकते, कुछ लाइट तो हल्की सी अगर आप लाइट की तरफ देखोगे नजर आएगी, लेकिन कौन सी लाइट वो नहीं नजर आएगी, तो इसलिए उसको हम ट्रांसल्यूसेंट कहते हैं। And third one is, uh, third one are opaque objects. Opaque का मतलब जिसके आप दूसरी तरफ देख ही ना पाओ। Substances which do not allow light to pass through them, यानी वो सब्सटेंसेस, वो चीजें जिनके जो अपने अंदर से लाइट को पास थ्रू होने ही नहीं देती हैं, लाइक वॉल, वुड एक्सेट्रा। क्या आप लकड़ी के आर पार देख सकते हो? नहीं देख सकते। वॉल के, दीवार के आसपास आर पार देख सकते हो? नहीं देख सकते, है ना। अब आपको समझ में आया ट्रांसपेरेंट जिनके जो अपने अंदर से लाइट को पास थ्रू होने देते हैं, जिनके हम पार देख सकते हैं और ऑब्जेक्ट उसके दूसरी तरफ हम देख सकते हैं। ट्रांसलूसेंट वो सम ऑफ द लाइट को पास थ्रू कर सकते हैं और उनके पार भी हम देख नहीं पाते हैं, बस, अ, हल्का सा हमें महसूस होता है। Then third one is opaque objects, जिनके पार हम देख ही नहीं सकते और वो अपने अंदर से लाइट को पास थ्रू होने ही नहीं देते हैं। सो, अब इसी के ऊपर बेस्ड एक क्वेश्चन है, write differences between transparent and translucent objects, give one example of each. यानी आपको ट्रांसपेरेंट और ट्रांसलूसेंट ऑब्जेक्ट के बीच में डिफरेंस बताना है और दोनों का एक एक एग्जाम्पल भी देना है। देखिए transparent objects, those objects through which light can pass easily are called transparent. For example water, glass, air. यानी वो ऑब्जेक्ट जो अपने अंदर से लाइट को बहुत इजीली पास थ्रू होने देते हैं उन्हें हम ट्रांसपेरेंट कहते हैं, जैसे वाटर, ग्लास और एयर। एयर के पार भी हम देख सकते हैं क्योंकि अभी भी हमारे आँखों के आगे एयर है, लेकिन हम उसके पार देख सकते हैं ना। और दूसरा है translucent object, the object through which light can pass partially are called translucent object. यानी कि वो सारे ऑब्जेक्ट जिनके, अ, जिनमें से जो लाइट है वो थोड़ी बहुत ही पास थ्रू होती है, उन्हें हम ट्रांसलूसेंट ऑब्जेक्ट कहते हैं। For example tracing paper, wax paper etcetera.
Then next topic, shadows. Shadow is a dark patch which is formed on the ground when the path of light obstructed by an opaque object. यानी शैडो एक डार्क पैच है जो कि कैसे बनता है ग्राउंड पर, जब लाइट के पाथ में कोई ओपेक ऑब्जेक्ट उसको ऑब्स्ट्रक्ट कर लेता है, यानी जब लाइट का जो पाथ है ओपेक ऑब्जेक्ट उसको ऑब्स्ट्रक्ट कर लेता है, उसको रोक लेता है, तो हमें शैडो नजर आने लग जाती है। अब आप समझे कि शैडो कैसे बनती है। इसी के ऊपर एक question, do you see your shadow in a dark room? क्या आप एक अंधेरे कमरे में अपनी शैडो को देख सकते हैं? No, we can not see shadow in dark room because we need light to see the shadow. क्योंकि हम अंधेरे कमरे में इसलिए नहीं देख सकते अपनी शैडो क्योंकि हमें उसके लिए लाइट की जरूरत पड़ेगी ताकि हम अपनी शैडो को देख सकें। फिर do you see a shadow when there is light in the room but no opaque object? आप क्या अपनी शैडो तब देख सकते हैं जब लाइट भी हो कमरे में लेकिन कोई ओपेक ऑब्जेक्ट ना हो, जिस जो मतलब नॉन ट्रांसपेरेंट कोई ऑब्जेक्ट हो, तो तब भी हम नहीं देख सकते। No, a shadow is formed when the light from the from a source is obstructed by an opaque object. और शैडो देखिए तभी बनती है जब लाइट, अ, किसी सोर्स से आ रही हो और उसका रास्ता किसी ओपेक ऑब्जेक्ट ने रोक लिया हो, तभी तो अब ये बनेगी आपकी छाया। थर्ड क्वेश्चन है, what do we need to see a shadow? हमें एक शैडो को देखने के लिए क्या-क्या चाहिए? A light source can make a shadow visible. Opaque objects and a light source are the main requirements to see a shadow. यानी हमें शैडो को देखने के लिए एक तो ओपेक ऑब्जेक्ट चाहिए और एक लाइट सोर्स जरूर चाहिए, तभी हम अपनी शैडो देख सकते हैं। So now that's all for this worksheet. अगर मेरे इस तरह समझाने से आपको थोड़ा सा भी समझ में आया हो तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत ज़्यादा शेयर भी कीजिए। और हाँ, मेरे साथ इसी तरह आसानी से worksheet को समझते रहिए, लेकिन ध्यान और मन लगाकर पूरी मेहनत और लगन के साथ ऑनलाइन ही सही पढ़ते जरूर रहिए। And if you want to defeat corona virus then please wear a mask, और जब भी पॉसिबल हो, जब भी अवेलेबिलिटी ऑफ वैक्सीन हो, इसकी वैक्सीनेशन अवश्य कराएं, क्योंकि कोरोना को हराना है और ज़िंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है। इसी उम्मीद के साथ थैंक यू वेरी मच।